किसी को कोई कोश्चन हो तो पूच सकता है मैम, मैम ओफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाए कैसी होगी राउल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से अरे, तो उसकी टेंशन मत लो वो अभी भी टीच्मिंट आप के द्वारा हमारे साथ लाइव है शहर शहर गाउ गाउ अब टीचर्स ले रहे हाईब्रेट क्लास टीच्मिंट के यूनिक फीचर्स के साथ तो हेलो बच्चो नवाबा यूट्यूब चैनल के बोड़ाबा सेक्षिन आप लोगिगों का सवागत है बच्चो तो देखो आज हम आप लोग का संस्क्रीट का जो है टरमटू का सॉल्यूशन शुरू की है तो यह सेट वन का है बच्चो और मैं बता दू कि टरमटू का अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए बचो तो हमारे चैनल में ही मिल लागा सबसे बेश सॉल्यूशन दिया हुआ है तो उसको भी जरू कर लेना क्योंकि उसमें अब्जेक्टिव क्वेशन है तो ज्यादा मार्स उठेंगे टरमटू का आज लिका है सेट वन ठीक है की संक्या अच्छी रहने वाली है पेपर लेंदी रहने वाला है इसकला बच्चो देख लो दो चैनल है हमारे बोडाबा नौवाबा दोनों चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेना यहां पर पीछले साल से 75% से अधिक मार्स 1200 से ज्यादा बच्चो ने लाया है इन चैनलों वसंतर्ष्य गुनम का जानती वसंत का गुन कोन जानता है तो यादर के बच्चो वसंतर्ष्य गुनम पिका जानती वसंत का गुन कोयल जानता है है न कोयल पक्षी आगे देखो पूछ रहा है कि नरणाम मनुश्य नाम पर्थमा सत्रू का मूलता है कि मनुश्यों का जी वहुत है है उसका पंक फहला न उठा के नाचने की मुद्र हुद्सक्रार अगे थीब qu Nordып लुटेशनाव content किम B infinita क्या बूलता है क्या है कि मनुष्यों की बात करने का तरीका य। लहजा में कैसा होना चाहिए। मतलब उसकी वानी कैसी होनी चाहिए, तो लिखा है कि मनुष्य नाम वहाँ पे वाची सरलता भवेत, है ना, कि मनुष्य की वानी में सरलता होनी चाहिए, आवकरता भी अप इसका एंसार लिख सकते हैं, आवकरता, चलेगा, ठीक है, आगे देखो, तिरिना नाम केन सा कर लेता है, आगे देखो, पूछ रहा है कि का चंदन दाशम द्रस्टुम इच्छती, कोन चंदन दाश को देखने की इच्छा रखता है, तो क्या हो जगा चैनक क्या चंदन दाशम द्रस्टुम इच्छती, कि चानक की चंदन दाश को देखने की इच्छा रखता है, आग यहां पर खंडखा में आ गया है लगू उतर ये प्रसन है तीन-तीन कोश्च पर मतलब की नंबर मतलब अंक वाले पाँच परसन रहेंगे ठीक है तो देखो संधिम अथ्वा संधिम विछेदम कुरूत बोलता कि संधी करो या संधिम विछेद करो जो है जैसा उसे करो तो दे जाएगा चलिए नेक्स चलते हैं बचो अब देखो बचो यहां से समास्विग्रहम या समस्थ पदम लिखात बोलता कि समास का विगरह करें या समस्थ पदल लिखें तो देखो यहां पर या न पर तो मतलब संयुज़ित करना जोड़ना है विर्चोपरी आप पुरूम इ आगे देखो बच्छों पूछ रहा है कि अधो लिखीता नाम पर्याए पदम समार्थख पदम लिखत बोलता है कि जो समान अर्थ वाले सब्द हैं उनको लिखना है नीचे वालों को देख के समानार्थ पार सब्द और आप लोग प्रयावाची सब्द हिंदी में भी पड़े होंगे देखो बचो जलम का कमलम आप काट देना और यहाँ पर आप लोग मैं बोल रहा हूँ सलीलम लिख लेना ठीक है सलीलम ठीक है यह ज़्यादा एकुरेट है लेकिन जलम का आपको सलीलम ठीक रहेगा बचो ठीक है नीर भी ज़्यादा अगे देखो पूछ रहा है अधो लिखेता नाम पदनाम विपर्य है ना देखो विपर्य पदम या विलोम पदम विपरार्थक पदम तीनों चीज लिखते आगे है कि विपरार्थक सब लिखना है उल्टा सब्द वाले चीज़ों को लिखना है देखो पक्वा पका हुआ का पक्वा हो जाएगा तो संस्क्रित का जो व्याकरन पॉर्षन है बच्छो अच्छे से कंप्लीट करके जाना आप लोग का मार्ग्स अच्छे आ जाएंगे ठीक है चलिए हम लोग आगे चलते हैं देखो बच्छो टुएल्थ नमर कोश्चन पूछ रहा है रेखांकित पदमाधृत ती प्रशन नाम कुरूत बोलता है कि जो रेखांकित पद है उसको ध्यान में रखते वे परशन का निर्मान अप्रोको करना है देखो यहां पर कोश्चन का मैंने एंसर कर दिया है पहला को अब यह देखे अगला है सर्वे परकिर्ति मातरम परमंती सभी परकिर्ति मातर को परनाम करते हैं तो किसको परनाम करते हैं तो काम यहां पर लग जाएगा सर्वे काम परमंती याद रखे किसकी का कसी है काम मतलब किसको अब ठाट क्वेशन है कि गजा सुन्देन सवकारिय करोती की हाथी सून से अपना कारी करता है ठीक अपना काम सवकारी हाथी सून से करता है तो किस से करता है तो देखो का कम केन काई यह वाल आप लोग को जो होता है विबक्ति याद होना चाहिए कारक में कि करता कारक करम कारक करम कारक में क्या क्या होता है तो यहाँ पर केन संपट पर जाना है यहां पे च्षाटना सबसे एक से केते हैं है कि जो जो हुँआ होता है कि इसका बतलाता है थीक जाना कोश्ञ है कि घुंचária कि बुद्धि पदम कीम बोलता है विशेशन पद छाटना है जो विशेशता बतला रहा तो बुद्धी मान ना विशेशता बतला रहा बच्चो बालक हो गया विशेशन और बुद्धी मान हो गया विशेशन तो देखो विशेशन पदम बुद्धी मान आपका पहला का एंसर हो जाएगा से बांच बालक बिद्याले जाते हैं इसमें वशेशन पता है तो आप लोगों पता होगा संख्या वाच वूचे आपके लड़के आपको वीशेशन पता है जोड़कर या अलग करके आपको लिखना है तो देखो पहला क्रितवा, क्रितवा में देखो क्रि धातु है और खत्वा आपका यहां पर परत्या है तो हो जाएगा परत्या यहां पर होärtगा कलगे लिख गएढ़ कले आ है करना अत्तवयत यहां पर आपका हो गया परतिया है सेव हो गया आपका धातू आगे देखो बचो गम जोड सत्री तो गच्छत हो जाएगा बचो यह देखो इना पुन्सक लिंग के लिए यह भी चलेगा आप लिख सकते हैं इसके लावा गच्छन भी होता है और आपका गच गच्छंती भी होता है बच्छो गच्छंती है ना गच्छंती तो आप लोग जो चाहू लिख सकते हो ंगें लेकिन कि दिख परतिया से भी तीन नमबर आ जाते हैं बता कि यहां से दिर उत्तर वाले प्रशन आगे हैं लिखत देखो हां पर एलोग है बहुता विद्यालिया शात्रान शेच्छिक यात्राय जोदपूरम नेशती मुलता है कि सेच्छिक यात्रा के लिए मतलब एजूकेशनल कोई भी चीजों के लिए आप लोग का जोदपूर जा रहा है कहां पे जा रहे हैं जैदपूर ठीक है और ये आपका स्कूल का टूर है स्कूल के बच्चे लेके जा रहे हैं तो आप इसकूल के साथ आप भी जाओगे तो आप किस से मांगेगे परमिशन अपने पापा ममी से तो यहां क्या लिख रहा है पितू पितू मतलब पापा से आग्या प्राप्तियरथम लिखी ते असमीन पत्रे है ना सब्सूची सहयत्य रिक्तस्थानी पूरत बतापा से आग्या लेके उनको आग्या लेने के लिए जो पत्र आप लिखते हैं उसमें यहां पर देखीए सब्द सूची यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों है ना उससे साहिता से आपको रिक्त स्थान को भरना है उस पत्र को देखो यहाँ पे याद रखिए यह मंजूसा जो दिया हुआ यह आपका बॉक्स है यहाँ पे जितने भी आपको यात्रा वेर्थना मतलब यात्रा के वय के लिए खर्च के लिए आगे देखो पूछ रहा है या छात्रा वसता तो छात्रा वास से यह आपका एड्रेस का काम करेगा बच्छो छात्रा वास से भावताम मतलब आपका आगे देखो पित्री मोध्या पिता जी को संबोधन कर रह प्रेशन तु भेजना नमो नमा मतलब की अधर प्रणाम करना है मतलब माता के लिए कुसलता मतलब आप लोग समझे रहे होंगे सैचिक यात्रा है मतलब सैचिक यात्रा के लिए आगे देखो बचो क्या भरना है सबसे पहले यहां पर अपना एड्रेस बर देना चातरा वास आपने सभराया मतलब 65 यहां पर तीथी द्यावा नहीं था तो मैंने अपने सही भर आ चात्रान सेच्छिक यात्रा है जोदपूरम नेशनती हमारा जो विद्याले है सरद अवकास मतलब ठंडी रीतु मतलब दिसंबर में आप लोगो 25 दिसंबर से जो छुटी मिलता है उसी की बात लगो मुझे लग रहा है कही जा रही है कि इस सरद अवकास में हमारे सभी बच् इतिहासिक तो वही इतिहासिक जगा मैं भी देखने को इच्छोक हूँ महियम है ना महियम यात्रा वेर्थावन पंच सतम रुप्य कानी प्रेशन तु भूंता बोलता है कि इस जो मतलब कि यात्रा में जो खर्च आने वाला सेश 500 रुपे जो आने वाले हैं वो आप मुझ देना है अब आगे देखो बचो यहां लिख रहा है अधो दतम चीतरम द्रिष्टवा मंजुशायाम प्रदत सब्दानाम सहायत्या पंच संस्कृत वाक्यानी लिखत बोलता है कि नीचे जो चीतर आप लोग को दिया है बचो उस चीतर को देखकर मंजुका के सब्द की सहा पांच संस्कृत के मतलब की वाक के लिखने है पांच नंबर मिलेंगे एक वाक की एक नंबर आपको देखे जाएगा तो चलिए देखते हैं कैसा चीतर है और क्या है तो देखो बच्चो यहां पर आपको मंजुशा में क्या दिये हुए आप लोग देखो फिगर पहले दे हैं अब देखो बच्चो सेकेंड में लिखना अत्र उद्याने बाला कंदुकें की डंती यहां पे बच्चे उद्यान में मतलब फुडबॉल खेल रहे हैं कंदुकें मतलब गेंद से खेल रहे हैं आगे देखो क्या लिखना अत्र अनेकानी पुशकानी संती वहां पे बचूंत्यों की अब आप लोग द्रिस को लिखना दूसरा नंबर में यह लिखना और आप एक और चीज लिखना चाहा रहे होगे कई यहां पर बर्मन भी कर रहे हैं तो क्या लिख सकते हैं दो जनो यह भी आपका चलेगा तो उसतरा से करके पांच लाइन लिख देने है यह भी लिख देना है अब चले में नीचे चलते बच्चो ठीक है यहाँ देखो बच्चो आगला पूछ रहा है कि अध्यापक छात्रियो इदम वारतालाप मंजुशात उचिताम पंक्तिम चितवा पुरियत पूलता है पांच नमबर का है बच्चो देखलो यहाँ पे अध्यापक और एक छात्र क बीच में वारतालाप हो रहा है मंजुशा में आप लोग को वाक के दे दिया गया पंक्ति दे दिया गया उसके मदद से आपको देखना है कि कहां पे जो वारतालाप हो रहा है कहां पे कौन सा सेंटेंस आपका यूच होगा आगे देखो आम मतलब हां मम एका भगनियस्ति म घर में रहती है नाम नाम अनुरागास नीरा नाम अनुरागास तेड़र में अधियापक अधियाफ़ n हरक नाम यृव्ण आपको जागास्त पू Tor participated 2 कुत्रवस रहते तो वो बोलता है, तो बोलता है, ना म माता गिरिनी स्ती, नहीं, मेरी माता गिरिनी है, जो कि घर में काम करती है, तो मेरी एक बहन भी है तो इस तरह से करके आपको बच्चो भर ना है चलो नेक्स कोईशन देखो बच्चो अधो लिकी तेशु वाक्यशु अंकनाम सथाने हैं ना शमय सुचक संस्कृत पदा नहीं लिखा तो पांच नमबर का है पांच वड़ का है दो बोल रहा है कि यहाँ पर जो अंकों में लिख दिया गया है समय को उसको आपको संस्कृत पद में आपको लिखना है वही जगा को ठीक है देखो यहाँ पर बोल रहा है सुरेशा प्रात प्राथा किर्या करोती हुआ साठ पंद्रम में उटकर वादने मतलब की परणाम उड़नाम करता है याद रखिएगा यहां पर अगर रहता सव आठ तो सपध अस्टा हो जाता बस इतना अंतर है फिर देखो यहां पर साड़े आठ है बच्चों वादने विद्यालियों के चेती साड़े आठ बजे विद्याले जाता है तो सार्ध अस्ट यहां पर आधे को साड़े को बोला जाता है सार्ध तो सार्ध अस्ट अपराहन पादोन चतूर वादने गिरहम प्रियाग चती है न बोलता है बच्चो बोलता है कि वो पोने चार बजे घर आता है तो बच्चो पोने चार का पादोन चतूर हो जाएगा बच्चो ठीक है पोने का यहां पर पादोन यूज हुआ है पादोन चतूर अब देखो सायम सार्ध चतूरम इसला साड़े चार बजे किड़तु किड़त प्रदत प्रश्णाम उत्राने लिखत जो नीचे जो अनुछे दिया हुए इसको पढ़कर आपको प्रश्णों के जो उत्तर है उसको देना है तो देखो क्या अनुछे दिया है पांच नंबर का है यह ठीक है ध्यान से देखना सौरी चलो देखो अधो लिख यहां पर मैंने जो अच्छे से नगर की रक्षा करता हो है ना वो नगर रक्षक जो की नगर की रक्षा करता था इधर उधर उधर बर्मन एकम असीती वर्ष्य महापूर्श मापस्यत इधर उधर भटकते के समय भर्मन करते समय एक 80 साल के असीती मतलब 80 होता है बच्चों 80 साल के महापू उसे देखकर नगर रक्षक उस महापुरूस को बोला उसको देखकर क्या बोला सुनो अव लोकनेन परतियती यदा एसा विर्चा फली शती तदा भावान जिवीता ना भहुशती तब तक आप जिवीत नहीं रहोगे कहने का मतलब है कि वीर्च में पेड़ लगने में 10-15 साल या आप कहा सकते कि अच्छे से पेड़े में फल लगने में ऐसे तो 2-3 साल में फल लगते हैं और 3-4 जो मतलब कल्मी वहला पेड़ रहता उसमें जल्दी लग जाता है लेकिन जो बड़े पेड़ रहते हैं तो लगनिता वान की मर्थम विर्था का परिश्रम करोती तब फिर आप मतलब फाल्तु में बीना में मेंत काम कर रहे हैं कहने का मतलब हो तो इसी में बेड़ क्यों कर रहे हैं addicts महापूरुस हस के बोले क्या बोले देखो यह सारे पेड़े देखो जो प्ल युक्तान पेड़ प्रश्ण भावामी बोलता है कि यह सारे पीड में देखो यह मैंने आरोपन मतलग कि मैंने यह रोपे नहीं है मैंने इसके लगाए नहीं है पर इनके पीड के फल हम लोग खाते हैं जो बगल में से साइड में दिखा रहे हैं और उसको खा कर मैं संतुष्ट हो जाता हूं मतल लिए जब यह मेरे द्वारे पीड लगाये जा रहा है यह पीड जब फल देगा अन यह लोग खाएंगे तब फिर से मैं खूस होंगा परसन हो जाओंगा महापुरुषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष सज्जनों के बारे में ये बहुती अच्छी लाइन कहीगए अब देखो एक पदेन उतरत एक पदेन आप पूतर देना है दो नंबर का है चार क्वेशन है नगर रचक का कि दिर्शा है ना महापुरुष मापस्यत नगर रचक ने कैसे महापुरुष को देखा तो असीती वर कुछ पढ़ता है कोन बोला नगर रचक ने का सज्जनाम सज्जनता की द्रस्वीब होती सज्जनों की सज्जनता होती वो कैसी होती तो अनुकर्ण करने के योग्य है ना आगे देखो बोलता है महापुरुष कश्य विर्चशास किस पीड को रूपने में तलीन था पीजी कहा देखा नगर रक्षक 80 साल के महापुरुस को कहा देखा तो क्या जगा नगर रक्षक का 80 वर्श का इततता भर्मन देखा पस्चित इधर उधर गुमते हैं समय देखा मापुरुसेन आरुपितस विर्चा से फलानी के खा दे अनती मापुरुसों के दवारा जो रूपे जाते फल वो कौन खाते है मतलब जो मापुरुसेन आरुपितस विर्चा से फलानी अन्य खा दे अनती सबसे अच्छा यही दोनों रहेगा ठीक है यह आप मत लिखना वही अच्छा रहेगा तो यह दोनों में सबसे अच्छा रहेगा तो यह दोनों में आपका सिर्शक हो गया तो इस तरह से देखो बच्छो मैंने आप लोगो कम्प्लीट करा दिया है ठीक है और इसी तरह से बाकी सेट भी लाओं इसके लिए आप लोग अगर कॉमेंट करते हो तो बाकी सेट भी लाते हैं और बाकी बॉड आभा अब रैकेट में जैक बॉड जैक एक ही लाइन में सब लिखना जैक बॉड ठीक है बॉड आभा जो की चैनल का नाम है जैक बॉड करके सर्च मारना टेलिग्राम में मिल लेगा और क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए इस पेसली मैंने एक टेलिग्राम आज के लिए बस इतना ही बच्चों धन्यवाद